नमस्कार, आपका स्वागत है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है, किंतु आत्मा अजर और अमर है। जिस प्रकार से मनुष्य अपने वस्त्रों को बदलता है, आत्मा उसी तरह नए नए जन्म लेकर अपना शरीर बदलती है। ये सिलसिला तब तक चलता रहता है जब तक उस आत्मा को मुक्ति न मिल जाए। गरुड पुराण में आत्मा के बार बार जन्म लेने के बारे में विस्तार से वर्णन किया गया है। सामान्यतः लोग गरुड पुराण को उस ग्रंथ के रूप में जानते हैं जिसका पाठ व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात किया जाता है। इस महान ग्रंथ में आत्मा इस लोक से परलोक तक कैसे पहुंचती है, उसे रास्ते में कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इस विषय में बताया गया है। जीवन में कैसे कर्म करने से मृत्यु पश्चात हमारी आत्मा को क्या प्राप्त होगा, वो स्वर्ग में जाएगी या नरक में, या फिर उसे नया जन्म प्राप्त होगा, इसके विषय में सभी प्रकार की बातें गरुड पुराण में बताई गई है। शायद आपको जानकर हैरानी होगी, किंतु जन्म मरण के रहस्य को उजागर करने वाले इस महानतम ग्रंथ में स्त्री पुरुष के संबंधों से जुड़े मुख्य रहस्य भी खोले गए हैं। पुरुष या स्त्री दोनों ही यौन संबंधों को लेकर कैसी रुचि रखते हैं, कैसे कर्म करते हैं, उसके अनुसार अगले जन्म में उन्हें कौन सा शरीर प्राप्त होगा, इसके बारे में बताया है। आइए जानते हैं गरुड पुराण के अनुसार किन कारणों से पुरुषों को अगले जन्म में स्त्री का जन्म प्राप्त होता है। लेकिन यहाँ पर सभी के मन में एक प्रश्न अवश्य आता है कि आत्मा का तो कोई लिंग नहीं है, फिर जन्म के समय ये कैसे निर्धारित होगा कि कौन सी आत्मा को पुरुष का शरीर मिलेगा और कौन सी आत्मा को स्त्री का। इसके अलावा जो आत्मा वर्तमान में पुरुष शरीर में है, वो क्या अगले जन्म में भी पुरुष ही बनेगी या उसे स्त्री का शरीर मिल सकता है? इन सभी सवालों के जवाब भी गरुड पुराण में देखने को मिलते हैं। आइए जानते हैं। दो स्थितियों में पुरुषों को अगले जन्म में बनना पड़ता है स्त्री। पहली बात, गरुड पुराण के अनुसार जब आत्मा को नया जन्म मिलता है तो जन्म पुरुष का हो या स्त्री का, आत्मा को उस शरीर के अनुसार व्यवहार में ढलकर अपना कर्म करना होता है। शरीर के जरिए कर्म करके ही एक आत्मा अपने जन्म के उद्देश्य को सार्थक भी बना सकती है और निरर्थक भी। अच्छे कर्म करके आत्मा मुक्ति के मार्ग की ओर अग्रसर हो सकती है और बुरे कर्म करके अपनी स्थिति को भविष्य में और भी बदतर बना सकती है। यदि कोई पुरुष महिलाओं वाला आचरण करता है, उसके स्वभाव में महिलाओं वाली आदतें ले आता है या वही काम करना पसंद करता है जो एक महिला को करना चाहिए, तो ऐसे पुरुष की आत्मा अगले जन्म में स्त्री का शरीर धारण करती है। ठीक उसी तरह अगर कोई मनुष्य पशुओं के समान व्यवहार करता है, उन्हीं चीजों का सेवन करता है जिसका पशु सेवन करते हैं, तो ऐसे लोगों को निश्चित रूप से अगले जन्म में पशु बनना पड़ता है। दूसरी बात, इसके अलावा गरुड पुराण में बताया गया है कि मृत्यु के अंतिम समय में मनुष्य की आसक्ति जिस चीज की ओर होती है उसका अगला जन्म भी उसी पर निर्भर करता है। यदि कोई पुरुष मृत्यु के अंतिम क्षण में किसी स्त्री को याद करते हुए अपने प्राण त्यागता है तो उसे अगले जन्म में स्त्री का शरीर प्राप्त होता है। वह अगर वह अंतिम क्षण में ईश्वर का नाम लेता है तो वह मुक्ति के मार्ग पर अग्रसर हो जाता है। यानी कि मृत्यु के अंतिम क्षण का विचार उसके अगले जन्म का आधार बनता है। इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि मरते समय हमेशा भगवान राम का नाम लेना चाहिए ताकि मृत्यु के पश्चात हमें उनके धाम में स्थान मिल सके। तो दोस्तों, इस प्रकार से गरुड पुराण में कौन से पुरुषों को स्त्री का जन्म मिलता है इस विषय में बताया है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में राम और जय श्री कृष्ण अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।